नमस्कार। दोस्तों, सामुदायिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम, ये बहुत इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है हेल्थ का। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये प्रोग्राम आप सभी जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, जो राज्य में अप्रशिक्षित हैं, उनको प्रशिक्षित करने की दिशा में एक बहुत बड़ा काम कर रहा है। आप जानते हैं कि बिहार राज्य में स्पेशली इस कार्यक्रम को जो बिहार सरकार का जो स्वास्थ्य विभाग है, उसकी राज्य स्वास्थ्य समिति के साथ में ये कार्यक्रम एनआईओएस के साथ संयुक्त रूप से ये चल रहा है। और जो भी बिहार राज्य में अप्रशिक्षित स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, उन सभी के लिए ये कार्यक्रम चलाया गया है। और ये एक बहुत बड़ी सरकार की और एनआईओएस की दोनों की मिलकर के ये संयुक्त पहल है, जिस पहल पर एक बहुत बड़ा कार्यक्रम आप सब लोगों के लिए ये है, जो स्वास्थ्य की दृष्टि से और रोजगार की दृष्टि से भी यह कार्यक्रम जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। आज हम इस स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम से संबंधित आपको कुछ महत्वपूर्ण जो बिंदु हैं, टॉपिक्स हैं, उन पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा आप पधारे हैं। मैं डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा जी का स्वागत करता हूं। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब आपका।
नमस्कार नमस्कार।
और आपको ये भी बता दें कि डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा डायरेक्टर हैं गोपाल हॉस्पिटल पटना से। वहाँ डायरेक्टर के रूप में आप काम कर रहे हैं और स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत सारी अपनी जो है सेवाएं वो प्रदान कर रहे हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम में आपका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है, लेखन कार्यक्रम में भी और दूसरे आप संपादन के रूप में भी आपने काफ़ी अच्छा काम किया है। तो आज हम आपके साथ कुछ महत्वपूर्ण चर्चा करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो हम ये बता दें आपको कि बिहार राज्य में जो 21,812 हमारे जो अप्रशिक्षित स्वास्थ्य कार्यकर्ता ट्रेनिंग ले रहे थे, उनकी जो ट्रेनिंग है वो संपन्न हुई है और उनका एग्ज़ाम भी बहुत जल्द जो अभी पिछली डेटों में संपन्न हुआ है 22, 23, 24 जनवरी को, और उनके प्रैक्टिकल भी अभी चल रहे हैं। तो सबसे पहले सक्सेसफुल उनकी परीक्षाओं के लिए मेरी तरफ से और डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा एनआईओएस परिवार की तरफ से और बिहार राज्य सरकार की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। क्या डॉक्टर साहब आप क्या समझते हैं कि ये जो बिहार का कार्यक्रम है, इसमें जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो इस कार्यक्रम में मौजूद रहे हैं, बाईस, जिनका लगभग बाईस हज़ार के करीब उनकी संख्या है, तो आप कैसा अनुभव कर रहे हैं?
जी, अ, मैं बहुत अच्छा अनुभव कर रहा हूँ।
खास करके जबकि बिहार सरकार के पहल से और NIOS के साथ मिल करके ये कार्यक्रम शुरू हुआ। बिहार एक ऐसा प्रांत है चौहान साहब जहाँ की डॉक्टरों की बड़ी कमी है। जो चिकित्सक हैं वो भी बिहार से बाहर जाकर कहीं कहीं काम कर रहे हैं कुछ अपनी व्यवस्था के कारण। तो नतीजा ये है कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता, चिकित्सक और दूसरे पैरामेडिकल स्टाफ, ये सब बिहार में बहुत ही कम संख्या में है। ऐसी स्थिति में NIOS से जब बाईस हज़ार प्रशिक्षित स्वास्थ्य कार्यकर्ता बाहर निकलेंगे तो मुझे लगता है कि बिहार की स्वास्थ्य समस्या का जो एक बड़ा बोझ है वो काफ़ी कम होगा, चिकित्सकों का भार भी काफ़ी हल्का होगा और सरकार भी बड़ी राहत महसूस करेगी, खासकर जब ये प्रशिक्षित होकर गांव में जहां चिकित्सकों की का अत्यंत अभाव है वहां पे इनकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा है और हमको लगता है कि वहाँ के लोग इससे काफ़ी लाभान्वित होंगे।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, बिहार राज्य सरकार की ये बहुत बड़ी स्वास्थ्य के क्षेत्र में पहल है और राज्य स्वास्थ्य समिति स्वास्थ्य विभाग के संयुक्त तत्वाधान में NIOS का ये कार्यक्रम निश्चित रूप से सराहनीय है। और जैसा कि बताया कि मुख्य जो उद्देश्य है इस कार्यक्रम का वो अप्रशिक्षित स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो ग्रामीण क्षेत्रों में जहां स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत कमी है कुछ चीज़ों की और वहाँ मेडिकल स्टाफ बहुत कम है, उन चीज़ों को देखते हुए कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण है और उनके प्रशिक्षण के लिए ये कार्यक्रम जो है वो चलाया गया है। तो मुख्य उद्देश्य ही इसका जो अप्रशिक्षित स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनको प्रशिक्षित करना है। साथ ही कुछ अनुभव हैं ऐसे जो सबसे पहले तो बधाई के पात्र हैं। मैं डॉक्टर साहब को भी अनुरोध करूंगा क्योंकि डॉक्टर साहब खुद पटना से हैं और इस पटना के होने की वजह से उनका जो अपना एक अनुभव है जो उन्होंने इस कार्यक्रम के कार्यकर्ताओं को देखा है बड़ी नज़दीकी से कि वो किस तरह से ग्रामीण क्षेत्रों में उत्साहित होकर के इस ट्रेनिंग को उन्होंने पूरा किया है और वो वास्तव में बधाई के पात्र हैं। तो मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाहूँगा कि कुछ लोगों से उनकी बात भी हुई है और एग्ज़ाम के समय भी उनका एक अपना महत्वपूर्ण ये उन्होंने एग्ज़ाम दिया है, तो इसके बारे में डॉक्टर साहब कुछ बताएंगे।
हाँ, चूँकि मैं बिहार से हूँ और ये कार्यक्रम बिहार से ही शुरू हुआ है, मैंने देखा है लोगों के बीच ये कार्यक्रम, ये पाठ्यक्रम बहुत लोकप्रिय है, लोग इसे पसंद करते हैं। अभी कुछ दिनों पहले जब मुझे मालूम हुआ डायरेक्टर डॉक्टर संजय कुमार सिन्हा जी से कि ये कार्यक्रम का एक डेट बढ़ करके 31 दिसंबर से 31 जनवरी हो गया है, तो हमारे पास लोग पूछने आते हैं कि अब डेट ख़त्म हो गया है, अब एडमिशन कैसे होगा। जब मैंने उन्हें सूचना दी तो उसके बाद कई बहुत सारे लोगों ने नए नामांकन कराए हैं। तो ये तो मैं सिर्फ पटना के आसपास की बात बता रहा हूँ, ऐसे दूसरे क्षेत्रों में भी डेट बढ़ने के कारण बहुत से लोग, नए लोगों ने नामांकन कराया। यह इस बात का प्रतीक है कि ये कार्यक्रम उस क्षेत्र में बहुत लोकप्रिय है।
अगर इसका इसका डुप्लीकेशन दूसरे राज्यों में अगर किया जाए, दूसरे प्रांतों में किया जाए, तो मुझे लगता है कि वहाँ की सरकार और वहाँ के स्वास्थ्य विभाग पर जो एक्स्ट्रा बर्डन पड़ा हुआ है डॉक्टरों पर, वह काफ़ी हद तक कम हो जाएगा।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बिल्कुल सत्य कहा कि जो अगर ये कार्यक्रम अन्य राज्यों में भी इसी प्रकार से संचालित किया जाता है तो निश्चित रूप से वहाँ की जो स्वास्थ्य की जो सेवाएँ हैं उन पर बहुत एक अच्छा प्रभाव होगा और स्वास्थ्य जो है लोगों का ठीक होगा और वहाँ का जो स्टाफ है वो एनरिच होगा और अच्छे स्किल के साथ में जो लोग एक कार्यकर्ता के रूप में वहाँ भी जो काम कर रहे हैं, स्वास्थ्य के कर्मी जो जो कहीं से जिनको प्रमाण पत्र नहीं मिला है तो वो निश्चित रूप से सर्टिफाइड हो सकते हैं इस कार्यक्रम के तहत और एक बहुत अच्छी पहल हो सकती है दूसरे राज्यों में भी। तो
इसके अलावा एक बात और हम कहना चाहेंगे, वहाँ के चिकित्सकों के बीच में भी इस कार्यक्रम, इस पाठ्यक्रम की लोकप्रियता है।
जी डॉक्टर साहब।
वो इस तरह से कि जिन जिन पीएचसी पे ये कार्य ट्रेनिंग का कार्यक्रम वहाँ शुरू हुआ है, वहाँ के चिकित्सक भी इसमें पूरी रुचि से और पूरे उत्साह से इस कार्य में लगे हैं। हमने देखा है कि जो प्रशिक्षणार्थी हैं उनकी संख्या भी पर्याप्त है और चिकित्सक भी रुचि के साथ समय पर ये प्रशिक्षण का कार्यक्रम देते हैं। ये इस कार्यक्रम की लोकप्रियता का गवाह है।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये वास्तव में आपने उचित कहा और हम बधाई देते हैं, शुभकामनाएँ देते हैं, साथ ही बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं अपने उस बिहार सरकार के सभी संबंधित जो स्टाफ है, वहाँ की जो स्वास्थ्य विभाग है, राज्य स्वास्थ्य समिति है, सारे हमारे पी एच सीज जिन्होंने बहुत ही डेडिकेशन के साथ में ये कार्यक्रम को आयोजित किया, प्रशिक्षण वहाँ पर प्रदान किया और एग्ज़ाम जो केंद्र है उन्होंने एग्ज़ाम कराया और दूसरे बैच की तैयारी चल रही है। तो इसके लिए आप सभी धन्यवाद के पात्र हैं। और ख़ास तौर से मैं अपने एन आई ओ एस के जो माननीय अध्यक्ष जी हैं प्रोफेसर सी वी शर्मा, उन्होंने इस प्रोग्राम को लाने के लिए काफ़ी प्रयास किया और इसको सक्सेसफुल बनाने के लिए बहुत सारे उनके इंस्ट्रक्शंस में ये कार्यक्रम हमने आगे बढ़ाने की कोशिश की। और हमारे निदेशक डॉक्टर असमिंदर सिंह बहल और यहाँ के जो हमारे संजय सिन्हा सर जो हैं, जिन्होंने इस प्रोग्राम की नींव रखी, मैं सभी को धन्यवाद देता हूँ। साथ में अपने उन सभी जो प्रशिक्षण ले चुके हैं उन सभी को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ उनके सक्सेसफुल कार्यक्रम के लिए जो भी उन्होंने सक्सेस पाई है। और सेकंड बैच की लिए भी मैं बधाई देता हूँ जो इस प्रोग्राम में आए हैं। आप सभी का बहुत बहुत बधाई और स्वागत। साथ ही अब हम आज आपको इस कार्यक्रम में डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा जी के माध्यम से ले चलते हैं कि कुछ विशेष इस कार्यक्रम में आपको हम बताना चाहेंगे। ख़ासतौर से सबसे पहले जो हम कार्यक्रम रखेंगे वो हमारा जीवन शैली के जो संबंधित रोग हैं उन पर हम चर्चा भी करते हैं। तो सबसे पहले हम बताएँ आपको कि सामुदायिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम में जो हमारी पाठ्य सामग्री है वो आप जानते ही हैं कि इसमें तीन विषय हैं। आधारभूत जीव विज्ञान, दूसरा है मातृत्व एवं बाल स्वास्थ्य देखभाल, और तीसरा विषय है रोगों व आपातकालीन स्थितियों में निवारण एवं प्रबंधन। तो ये तीनों ही विषय जो है बहुत महत्वपूर्ण हैं और इन तीनों विषयों के आधार पर डॉक्टर साहब हमने जो प्रैक्टिकल मैनुअल जो है वो तैयार किया है, जिसमें तीनों विषयों के जो प्रैक्टिकल और प्रशिक्षण से संबंधित उसमें कंटेंट दिया गया है। तो इसमें जो हमारा ये ये टॉपिक है, हम जीवन शैली की जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये हमारा टॉपिक आता है विषय नंबर तीन के अंतर्गत। विषय नंबर तीन में जैसा कि आप जानते हैं कि संक्रामक रोग वन और टू, रोकथाम के उपाय, ये तीन, प्राथमिक उपचार और पांचवा जो आपका जीवन शैली संबंधित रोग है, इस पर हम बातचीत करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले डॉक्टर साहब, जीवन सम, शैली संबंधित जो रोग हैं उनके विषय में हम बताना चाहेंगे अपने जो हमारे प्रशिक्षणार्थी हैं उनके लिए।
देखिए, इस पे जो खास बात जोर देने की है जीवन शैली से संबंधित रोगों के बारे में, वो ये है कि जैसे जैसे संक्रामक रोगों पे विज्ञान ने अपना प्रभुत्व जमाया है, संक्रामक रोग धीरे धीरे हमारे समाज से गायब होते जा रहे हैं। तो हैजा, कॉलरा, ये सब जो पहले काफ़ी प्लेग वगैरह हुआ करता था, इसकी संख्या में जैसे जैसे कमी आई है तो एक नई तरह की बीमारियाँ हमारे समाज में सर उठाने लगे जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं, लेकिन उसका भी एपिडेमिक ही समझिए। जैसे ब्लड प्रेशर के मरीजों की संख्या बढ़ गई, थायराइड हाइपोथायराइडिज्म का केस बढ़ गया, इसके अलावा और भी एंडोक्राइनल हार्मोन्स की डिसबैलेंस के कारण होने वाली बीमारियाँ बढ़ गई, हार्ट अटैक की संख्या बढ़ गई, स्ट्रोक की संख्या बढ़ गई, मधुमेह की संख्या बढ़ गई, कैंसर की संख्या बढ़ गई। ये सब चीज़ें विचारणीय है कि ऐसा क्या हो गया कि इन चीज़ों की संख्या बढ़ती गई और हमने विज्ञान ने संक्रामक रोगों पर तो बहुत विजय पाया है, लेकिन इन चीज़ों की संख्या बढ़ती जा रही है। और आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस भी इसी श्रेणी में आता है। और आपको मैं बता दूँ कि ऐसा होता क्यों है, ऐसा क्या हो गया। दरअसल हुआ यह कि विज्ञान का विकास बहुत हुआ, और हमारी सुविधाएँ बहुत बढ़ गई। चलने फिरने से लोग ये रहे जगह जगह पे रोड बन गया, गाड़ियाँ आ गई, मोटरसाइकिल्स, कार घर घर में उपलब्ध हो गए सहज रूप से। खाने पीने संबंधी चीज़ें भी सहज उपलब्ध हो गई, प्रचुर मात्रा में वसीय पदार्थ, मांसाहार, ये सब फार्म में, फार्म हाउस में मुर्गा वगैरह के उत्पादन से, तो ये सहज सुलभ हो जाने के कारण लोगों में आराम तलब होने की क्षमता ज़्यादा, लोग कंफर्ट जोन में बहुत आसानी से चले गए। नतीजा हुआ कि शरीर में बहुत से बीमारियों, नई बीमारियों ने जो पहले बहुत कम हुआ करता था, उन बीमारियों ने घर जमाना शुरू कर दिया। उसमें सबसे पहले एक बीमारी ही समझिए, वो है ओबेसिटी, मोटापा। मोटापा बहुत सारी बीमारियों को जन्म भी देता है। तो लोग आप देखेंगे कि पहले जहाँ मोटे लोगों की संख्या बहुत कम हुआ करती थी, अब मोटे लोगों की संख्या कुछ ज़्यादा हो गई है। यह मोटापा हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल की, ट्राइग्लिसराइड, ये सबों की जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा मात्रा में वो स्टोर हो जाता है। ये स्टोरेज
बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साहब, यहाँ हम सबसे पहले एक चीज़ बताएँ कि जीवन शैली संबंधित रोग के विषय में जैसा आप बता रहे हैं, तो जीवन शैली संबंधित रोगों में मुख्य रूप से जो रोग हैं वो हमारे कौन-कौन से हैं। तो एक जो प्रशिक्षण कार्यकर्ता जो अभी एट प्रेजेंट प्रशिक्षण ले रहे हैं या लेंगे, उन लोगों के लिए ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि वो रोग कौन-कौन से हैं। तो जैसा अभी आपने बताया कि हार्ट से संबंधित है, तो हम ये कह सकते हैं कि वो मोटापा जो है वो मुख्य रूप से एक इस तरह का लाइफ स्टाइल डिजीज़ है।
मोटापा तो एक महज लक्षण समझिए, उससे होने वाली कई बीमारियां हैं जिसकी सूची अभी हमने बताई भी है, जैसे ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना, पक्षाघात का होना, मधुमेह की बीमारी, कैंसर, हार्ट अटैक और या हार्ट से रिलेटेड और दूसरी दूसरी कई बीमारियां।
जी। बिल्कुल। जी जी। यस सर। अन्य बीमारियां, बिल्कुल।
ये सब बीमारियां हमारे फूड हैबिट्स चेंज होने के कारण हो गया है। स्मोकिंग और अल्कोहल का यूज़ हम लोगों ने बढ़ा दिया है, जंक फूड्स वगैरह के ये बढ़ जाने के कारण है, प्लस एक्सरसाइज की कमी आ गई। हम लोग शरीर से श्रम कम करते और व्यायाम भी कम करते हैं। ये सब चीज़ें हमारे इन बीमारियों को जन्म देने में बड़े सहायक कारक हो गए हैं और इन चीज़ों पर नियंत्रण की आवश्यकता है। आ, हमें इन बीमारियों के बारे में कुछ कुछ जानना भी चाहिए और हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता को भी जानना चाहिए, इसलिए कि ये वो कौन सी चीज़ें हैं, जब दिमाग में ये बात रहती है कि इन कारणों से हो रहा है तो उसे दूर करने के उपाय भी सहज रूप से सूझ जाते हैं, और नहीं अगर ये कारणों की जानकारी नहीं हो तो हम लोग जूझते रहते हैं। अच्छा, किसी ने कुछ कह दिया मोटापा है तो ये कर लो, थोड़ा गर्म पानी में नींबू डाल के पी लो, थोड़ा मध डाल के पी लो, कुछ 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 लोग उपाय करते रहते हैं। लेकिन जो इसके आधारभूत कारण हैं उन कारणों पे अगर चोट नहीं करेंगे तो ये सारे उपचार वो टाइम टाइम फिस होने जैसी बात होकर के रह जाएगी। इसलिए मूल कारणों पे हम लोगों को आज चर्चा करनी चाहिए।
जी, बिल्कुल आपने ठीक कहा कि मूल कारणों पर और जो कारण हैं, जब तक हम इन कारणों को नहीं जानेंगे तो कैसे हम उनसे छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। तो कारणों को जानना बहुत ज़रूरी है, कौन-कौन से इस तरह के रोग हैं, क्योंकि कई बार ऐसा ना समझा जाए कि वो जीवन शैली से संबंधित रोग समझते ही नहीं है लोग। कई बार वो कहते हैं हार्ट की प्रॉब्लम है जी, और वो कहीं और उसको लेते हैं, या ब्लड प्रेशर हो रहा है तो ब्लड प्रेशर क्यों हो रहा है, वो जीवन से संबंधित या उनकी जो स्टाइल है जीवन की उसके बारे में वो नहीं विचार कर रहे हैं। तो वो भी विचार करना आवश्यक है, उनके कारणों को जानना आवश्यक है। डॉक्टर साहब ने बहुत ही सुंदर तरीके से वो कारण बताए कि किन कारणों की वजह से ये लाइफ स्टाइल डिजीज़ जो है वो उत्पन्न होती हैं और कौन-कौन सी वो डिजीज़ है जो आ, देखने को मिलती हैं। सबसे पहले पेट से संबंधित या कहीं समस्या होती है तो आदमी को बाद में पता चलता है, तब उसको आ, पेट में आ, पेट साफ़ नहीं होता उसका, सर में पेन होने लगता है, ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है, ब्लड प्रेशर कम ऊपर नीचे होता रहता है और फिर उसी से अन्य बीमारियां जो है वो होने लगती हैं और धीरे-धीरे हार्ट से संबंधित प्रॉब्लम हो गई और फिर डायबिटीज़ भी होने लगी। डायबिटीज़ होने से अनेक बीमारियां और हो गई, मोटापा बढ़ गया। तो डॉक्टर साहब जो कह रहे हैं इन चीज़ को हमें विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। डॉक्टर साहब हम थोड़ा-थोड़ा प्रकाश डालते हुए एक एक चीज़ पर हम चलें और हम बताएं कि और हम क्या कर सकते हैं।
तो इसमें हम लोग एक एक करके उठा करके चलते हैं।
जी।
तो सबसे पहले ब्लड प्रेशर को देखते हैं।
जी।
ब्लड प्रेशर के मरीज़ आजकल बहुत बढ़ गए हैं और ब्लड प्रेशर के कारण कई और दूसरी बीमारियां आती हैं। ब्लड प्रेशर के कारण मोटापा भी आता है, मोटापा के कारण भी ब्लड प्रेशर आता है। ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहने से लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी होता है, हार्ट अटैक की संभावना बढ़ जाती है। तो ब्लड प्रेशर के कारण स्ट्रोक होता है, पक्षाघात होता है, उसके चलते भी बीमारियां होती हैं। तो ये सब चीज़ों पर ख़ास तौर पे हम लोगों को ध्यान देना चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर वालों के को ही डायबिटीज़ भी ज़्यादातर होते हुए देखा गया है। तो ये विचार करना है कि आखिर ये हाइपरटेंशन या ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना होता क्यों है। होता यह है कि हमारे रक्त नलिकाएं जो लचीली होती हैं, इनका लचीलापन कम हो जाता है और वो थोड़ा हार्डन होने लगते हैं, थोड़ा कड़ा हो जाता है। उस कड़ा होने से जो ब्लड जिस प्रेशर के साथ हमारे हार्ट से चलता है, वह प्रेशर आगे चल कर के मेंटेन नहीं, धीरे धीरे कम होने के बजाय वह वैसा का वैसा ही रह जाता है, क्योंकि शरीर के नसों का जो रक्त वाहिनी नलियां हैं उनका लचीलापन ख़त्म हो जाता है, जो ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता था। इसके अलावा और भी बहुत सारे कारण हैं, लेकिन मुख्य रूप से हम लोगों को ये समझा सकते हैं कि देखिए ये मुख्य कारण है, आप लोगों को विशेष ध्यान देना चाहिए। ऐसा क्यों लचीलापन ख़त्म होता है? एक तो उम्र बढ़ने के साथ ऐसा होता है, हम लोग तेल, घी, जंक फूड, सैचुरेटेड फैट का ज़्यादा सेवन करते हैं, उसके कारण ऐसा होता है।
और इसके अलावा नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करने से भी हार्डनिंग हो जाता है उसका। यहाँ एक कन्फ्यूज़न वाली बात होती है। अक्सर लोग जो डाइटिंग करते हैं ना, मोटापा कम करने या ब्लड प्रेशर कम करने के लिए, वो नमक की मात्रा को बंद कर देते हैं, जो उनसे निभता नहीं है। बंद करना भी शरीर के लिए नुकसानदेह है। वो तेल घी वगैरह को बिल्कुल ही बंद कर देते हैं, वो भी नुकसानदेह है, क्योंकि घी तेल के भीतर बहुत सारे विटामिन्स हैं जो विटामिन्स हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं। अगर हम बिल्कुल बंद कर देंगे तो उन विटामिन से होने वाले लाभ से वंचित हो जाएंगे, कई नई बीमारियों को जन्म देंगे। इसलिए उनका बैलेंस में होना ज़रूरी है, न बंद करना है न उसका अतिसेवन करना है, उसका बैलेंसिंग करके करेंगे तो हम लोग ये करें। खास करके ट्रांस फैट जो बाज़ार में हम लोग देखते हैं, कचौरी, समोसा, ये सब एक ही तेल में गर्म हो रहा है, उसी में फिर तलते हैं, फिर ठंडा होता है। इससे वो फैट जो है वो अपना ज़्यादा सैचुरेटेड और ट्रांस फैट में तब्दील हो जाता है। वैसे ट्रांस फैट ही देखा गया है कि हमारे शरीर के, हमारे रक्त वाहिनी नलियों में हार्डनिंग पैदा करता है। तो इन चीज़ों से बचने का है और जो भी हम भोजन करते हैं उसे श्रम के द्वारा उसका नियोजन करते रहना है, इस बात को ध्यान देना है। अगली बीमारी की तरफ चलें हम लोग।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अगली बीमारी हम लोग डायबिटीज़, ये मधुमेह की बीमारी है। पहले भी हुआ करती थी, ऐसा नहीं है कि आज की बीमारी है, पहले भी हुआ करती थी, लेकिन अब इसकी संख्या में अचानक वृद्धि हो गई है। पहले ऐसा माना जाता था कि बड़े लोग जो आराम से रहते हैं, जिनके पास पैसा है, शरीर से श्रम नहीं करते, ऐसे लोगों को ये बीमारी हुआ करती है। लेकिन ये विगत कई दशकों से देखा गया है कि बहुत सारे लोग भारत में जो लोग श्रम करते हैं उन लोगों के यहाँ भी ये डायबिटीज़ अपने पाँव पसारना शुरू कर दिया है। इसके कारणों को हम लोगों को ढूंढना चाहिए। पहला कारण ये है कि हम जो खान पान हम लोगों का अभी है वो थोड़ा कुछ ज़्यादा ही प्रदूषित हो गया है, और जंक फूड खास करके जो हम लोग बाज़ार में हमारे बच्चे या हम लोग भी पसंद करते हैं, तो उस जंक फूड डायबिटीज़ का एक बड़ा कारण सिद्ध हो रहा है। इसमें कुछ तो आनुवंशिक कारण होते ही हैं डायबिटीज़ के, इसलिए ये खास करके टाइप टू टाइप का जो डायबिटीज़ होता है वह बड़ा, उसकी संख्या बहुत बढ़ती चली जा रही है। तो हमें इन चीज़ों पर नियंत्रण रखना होगा। डाइटिंग करने का मतलब ये नहीं होता है कभी कि हमको ये खाना बिल्कुल बंद कर देना है, ये नहीं खाना, ये सब चीज़ों का एक संतुलित मात्रा में करना है। और एक्सरसाइज, जो लोग शरीर से श्रम खेत में नहीं कर रहे हैं या ये है तो एक्सरसाइज वो कर सकते हैं। एक्सरसाइज भी संतुलित ढंग से हो और भोजन के बीच, दोनों के बीच में एक संतुलन होना ज़रूरी है। हम लोग जो कैलोरी लेते हैं, चाहे वो फैट के रूप में हो, प्रोटीन के रूप में हो, कार्बोहाइड्रेट के रूप में हो, उसका शरीर श्रम के साथ नियोजन होना बड़ा ज़रूरी है।
नहीं तो श्रम अगर कम करते हैं और हम भोजन में ज़्यादा करते हैं तो वो डिपॉजिट होता है, डिपॉजिट होता है और हमारे शरीर में कैलोरी कंजम्पशन का इम्बैलेंस हो जाता है। नतीजा होता है हमारे पैंक्रियाज के बीटा सेल्स जहाँ से ग्लूकोज ये इंसुलिन का सिक्रीशन होता है वो गड़बड़ा जाता है, वो डिस्टर्ब हो जाता है और शरीर में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है, रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है, जो अल्टीमेटली हमारे किडनी, हमारे आँख, हमारे रेटिना, हमारी त्वचा, हमारे न्यूरॉन्स, हमारे ये क्या नाम है गुर्दे, हमारे हार्ट, ये सबको प्रभावित करता है। ब्लड प्रेशर को भी ये बढ़ावा देता है और नतीजा होता है कि एक चक्रव्यूह में जो मरीज है वो एक चक्रव्यूह में फंस जाता है, जिसे कहीं से ब्रेक करके धीरे धीरे अपने जीवन शैली में परिवर्तन ला करके हम उसे नियंत्रण कर सकते हैं। याद रखें, जीवन शैली में परिवर्तन के साथ चिकित्सकों द्वारा बताए गए औषधियों का भी सम्यक सेवन करना जरूरी है।
ये डायबिटीज़ जो है वो बहुत ही कॉमन हो रही है और लोगों को बहुत ज़्यादा चूँकि संख्या में हो रही है तो इस पर विचार करने की आवश्यकता भी है। और जैसा डॉक्टर साहब ने बताया कि किस तरह से जो कारण हैं उनको हम यदि ध्यान रखें तो इस पर कंट्रोल हम कर सकते हैं और निश्चित दवा की मात्रा और संतुलित भोजन के माध्यम से हम इस पर भी काबू पा सकते हैं।
ए, एक बात और जो छूट गई थी वो ये है कि स्मोकिंग और अल्कोहल इंटेक, ये दोनों डायबिटीज़ को बढ़ावा देते हैं।
जी जी। यस।
इस अल्कोहल इंटेक भी बहुत बढ़ गया है।
तो कहने का तात्पर्य है कि बिल्कुल भी हमें स्मोकिंग और जो अल्कोहलिज्म है इसको नहीं हमें लेना है, इससे हमें दूर रहना है। जितना हम इससे बच के रहेंगे तो अन्य भी मतलब स्वास्थ्य की दृष्टि से वैसे भी ये ठीक नहीं है, तो हमें इनको दूर ही करना पड़ेगा, तो इनको दूर रखना चाहिए। और तीसरी बात हम करते हैं हृदय पक्षाघात की, और चौथी जो है वो हमारा जो बहुत ज़्यादा आजकल उसकी भी संख्या जो है बढ़ती जा रही है रोगियों की, कैंसर की। तो डॉक्टर साहब पहले हम संक्षिप्त में हृदय की हम बात करते हैं, हृदय पक्षाघात के विषय में, और फिर हम थोड़ा कैंसर के बारे में बताते हैं।
जी, हमारे जीवन शैली के डिस्टरबेंस के कारण हमारे हार्ट पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। जीवन शैली में परिवर्तन का मतलब केवल यही नहीं है कि हमारा खान पान डिस्टर्ब हुआ है, हम लोग तनाव में रहने लगे हैं, स्ट्रेस लेवल लोगों का काफ़ी बढ़ गया है। नतीजा ये है कि मानसिक असंतुलन के कारण हमारे एंडोक्राइनल सिस्टम, यानी जिसे हार्मोन हम लोग कहते हैं, हार्मोन के स्राव में भी असंतुलन हो गया है। हमारे भीतर थायराइड डिस्टर्ब हो गया, पिट्यूटरी डिस्टर्ब हो गया, एड्रेनल ग्लैंड का डिस्टर्बेंस हो गया, जो अल्टीमेटली हमारे हार्ट को प्रभावित करता है।
और हार्ट को प्रभावित करता है। हार्ट के में स्क्लेरोसिस होता है कोरोनरी आर्टरी में और हृदय पर, जिसको हृदयाघात कहते हैं, इसकी संख्या बढ़ने लगी है। पहले माना जाता था कि 60 साल की उम्र के बाद प्रायः हृदयाघात हुआ करता है ये चीज़ें, लेकिन अब हमारे इस जीवन शैली ने 30-40 की उम्र में लोगों को हृदयाघात की संख्या काफ़ी बढ़ गई है। तो ये विचारणीय है। ये न केवल विचारणीय है हमारे वैज्ञानिकों के लिए, बल्कि ये वैज्ञानिक के लेवल से हमारे चिकित्सकों तक पहुँचे और चिकित्सकों के मार्फत हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं तक पहुँचे और फिर जन जन तक ये बात जानकारी होनी ज़रूरी है कि हमें कैसा खान पान रखना है, हमें अपने स्ट्रेस लेवल को कैसे कम करना है। योग और इन चीज़ें इसमें बड़ी मदद करती है और आसन एक्सरसाइज भी इसमें मदद करते हैं। इन सबों को आम आदमी तक पहुंचाना एक बड़ा दायित्व है जो चिकित्सक नहीं कर सकते, लेकिन हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता कर सकते हैं, क्योंकि वो जन जन तक पहुंचते हैं और अपनी बात स्वास्थ्य संबंधी जानकारी को उनसे शेयर करके उन तक बांटते हैं।
बिल्कुल, तो डॉक्टर साहब आपने बताया कि हृदय संबंधित यदि आपको कोई समस्या है, बीमारी है, तो आप निश्चित रूप से योग के माध्यम से विभिन्न आसन क्रियाओं और प्राणायाम के माध्यम से अपने आप को स्वस्थ और चुस्त दुरुस्त रख सकते हैं। लेकिन ये भी ध्यान रखें कि वो हृदय से संबंधित जो भी बीमारी है उसमें हम कौन से आसन कर सकते हैं, कौन से नहीं, इसके बारे में भी जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है।
विशेषज्ञ और चिकित्सक ये दोनों के बीच में तालमेल बैठा करके ही ये करना है, नहीं तो ये असंतुलन और बढ़ जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, और बढ़ जाएगा। तो ये हम कर सकते हैं आसानी से। लेकिन यहाँ एक बात बहुत जो इम्पोर्टेंट है कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता उस स्थिति में जब किसी को हृदय संबंधित कोई परेशानी हो रही है, हृदय पक्षाघात हो गया है, उस समय उसकी क्या महत्वपूर्ण ड्यूटी है, यहाँ हम ये बात और ऐड करना चाहेंगे।
ये बिल्कुल ये जानना चाहिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता को। हालांकि ये अलग आपातकालीन स्थितियों के मैनेजमेंट में ये चैप्टर में दिया हुआ है, लेकिन आपने पूछा है तो मैं इस जिक्र को यहाँ करता हूँ। तो जब भी कभी हृदयाघात का मरीज हो या पक्षाघात का मरीज हो, पक्षाघात मतलब लकवा जिसको कहते हैं, लकवा का मरीज हो, अगर कोई मरीज ऐसा मिलता है जैसे उसके लक्षण ही है, अगर हृदयाघात का मरीज है तो उसे चेस्ट पेन होगा, वो बेचैनी होगी, उसे पसीना बहुत आएगा और वो खड़ा रहना कभी कभी गिर जाएगा, कभी उसकी सांसें उखड़ने लगेगी, उसके नब्ज तेज हो जाते हैं, नब्ज रुकने भी लगते हैं। तो ऐसी स्थिति में ऐसा कोई मरीज अगर है तो उसे यथाशीघ्र लिटा करके, बिल्कुल आराम से लिटा करके, तो माथे के नीचे तकिया रख करके उसे यथाशीघ्र चिकित्सक तक पहुंचाना है। कुछ औषधियाँ हैं जिसे दी जा सकती है, जैसे सॉर्बिट्रेट वगैरह है। इमरजेंसी में अगर पहले से मालूम है कि वो मरीज ये हार्ट डिजीज़ का मरीज़ रहा है तो उसे सॉर्बिट्रेट वगैरह की गोली हम लोग जीभ के नीचे देते हैं ताकि थोड़ा वासोडाइलेटेशन हो और हृदयाघात का जो हानि है, जो खतरा है, वो थोड़ा कम हो जाए। तो इसके साथ उसे यथाशीघ्र उपचार करने के बजाय उसे जितनी जल्दी हो लिटा करके, सिरहाना ऊंचा करके जितनी जल्दी हो चिकित्सक या नज़दीक के अस्पताल तक पहुंचा देना चाहिए, जहां इसकी विशेष व्यवस्था हो इसके उपचार की, और उसका ईसीजी और दूसरे सहारे चीज़ों के सहारे, वेंटिलेटर के सहारे उसका ठीक से इलाज किया जा सके। याद रखना है, उसे ऐसे केंद्र तक पहुंचाना जितनी जल्दी ज़रूरी हो जो केंद्र हृदय रोग से संबंधित इलाज के लिए पूरी तरह सुसज्जित हो।
हाँ बिल्कुल, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी डॉक्टर साहब आपने दी और स्वास्थ्य कार्यकर्ता को ये विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। इसलिए हम कहते हैं कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता बहुत ही महत्वपूर्ण है इन चीज़ों में, जहाँ एक और पेशेंट है, एक और जो है डॉक्टर है, उसके बीच में एक लिंक का काम ये करते हैं और एक बहुत महत्वपूर्ण लाइफ सेविंग का काम करते हैं। निश्चित रूप से किसी को हार्ट से संबंधित प्रॉब्लम है और स्वास्थ्य कार्यकर्ता यदि ये थोड़ी सी जानकारी उसको ये सब है तो वो निश्चित रूप से उसकी लाइफ को सेव कर सकता है, उसको मदद करके चिकित्सा चिकित्सक के पास तक पहुंचा करके एक बहुत बड़ी वो कार्य कार्यवाही जो है वो कर सकता है। तो ये सब चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर जो है चूँकि ये जीवन से संबंधित जो अलग अलग तरह के जो विभिन्न रोग हैं, जीवन शैली के जो रोग हैं, इन रोगों पर स्वास्थ्य कार्यकर्ता को पूरी जानकारी यदि होती है तो वो निश्चित रूप से बहुत सारी चीज़ों में सेविंग कर सकता है और लाइफ सेव करते हुए देश हित में और स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत बड़ा काम कर सकता है। निश्चित रूप से ये आपको फ़ायदेमंद रहेगा ये प्रशिक्षण। और यहाँ हम इस कार्यक्रम के लिए अब आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है कि आपको ये कार्यक्रम हमारा बहुत पसंद आया होगा और इससे आप लाभ उठा सकते हैं अपने सिलेबस के आधार पर और एक जो तैयारी है आपकी करने की, प्रशिक्षण की, वो आप इसके माध्यम से कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार।
नमस्कार।